आज के इस वीडियो में हम चींटियों से जुड़े कुछ अमेजिंग एंड Interesting facts जानेंगे, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो में एंड तक बने करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। FACT नंबर वन, इस पूरी दुनिया में चींटियों की कुल बारह हज़ार प्रजातियाँ पाई जाती है।
FACT नंबर टू, चींटी अपने शरीर के वजन से 20 से 30 गुना ज़्यादा वजन उठा सकती है। वो ऐसा इसलिए कर पाती है क्योंकि उनके मसल्स यानी कि पैर और हाथ चौड़े होते हैं, इस वजह से वो ऐसा कर पाती है।
FACT नंबर थ्री, चींटियों के पास सांस लेने के लिए कोई भी श्वसन अंग या फेफड़ा नहीं होता। ये अपने शरीर पर बने छोटे छोटे छिद्रों से ऑक्सीजन ग्रहण करती है और वहीं से सी ओ टू रिलीज करती है।
FACT नंबर फोर, चींटियों के पास कान नहीं होते जिससे कि वो सुन नहीं सकते, लेकिन इन्हें खतरा महसूस होने पर इनकी रफ्तार बहुत तेज़ हो जाती है। चींटियां अपने पैरों में लगी सब जेनुअल ऑर्गन द्वारा धरती के तरंगों से सिग्नल ट्रांसफ़र करती है और एब्जॉर्ब करती है।
FACT नंबर फाइव, लगभग सारी दुनिया में ही चींटियां पाई जाती है, केवल अंटार्कटिका को छोड़कर। नाम भी काफ़ी मिलता जुलता सा है, एंट और अंटार्कटिका। FACT नंबर सिक्स, पृथ्वी पर मौजूद हर एक आदमी के लिए एक मिलियन चींटियां यानी कि दस लाख चींटियां मौजूद है। मतलब पृथ्वी पर मौजूद एक इंसान के लिए दस लाख चींटियां।
FACT नंबर सेवन, चींटियों के पास दो पेट होती है जिसमें से एक पेट में वो अपने लिए भोजन जमा करती है और दूसरे पेट में दूसरी अन्य चींटियों के लिए भोजन जमा करती है।
FACT नंबर एट, दुनिया की सबसे बड़ी चींटी बुलेट एंट है जो कि पनामा के जंगलों में पाई जाती है। ये 1.6 इंच जितनी बड़ी हो सकती है और ये इतनी खतरनाक होती है कि सिर्फ 15 मिनट में किसी भी इंसान की जान ले सकती है।
FACT नंबर नाइन, अगर हम एक चींटी को एक कार के साइज जितना बड़ा कर दे तो वो एक कार के स्पीड से पाँच से छः गुना स्पीड ज़्यादा दौड़ सकती है।
FACT नंबर टेन, क्या आपको पता है कि हमें लाल और काली दोनों ही चींटियां काटती है, लेकिन लाल चींटियों को काटने से हमें दर्द और जलन का एहसास होता है, जबकि काली चींटियों के काटने से हमें ऐसा कुछ भी नहीं होता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लाल चींटियों में फॉरिक एसिड की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है, जिसकी वजह से जब वो हमें काटती है तो वो फॉरिक एसिड हमारे बॉडी में रिलीज कर देती है, जिसकी वजह से हमें दर्द और जलन का एहसास होता है। लेकिन जब लेकिन काली चींटियों में फॉरिक एसिड की मात्रा बहुत कम पाई जाती है, इसलिए जब वो हमारे शरीर पर हमें काट चढ़कर हमें काटती है तो हमें दर्द का एहसास ही नहीं होता है। यही वजह है कि लाल चींटियों के काटने से हमें दर्द और जलन होती है, जबकि काली जबकि काली चींटियों के काटने से ऐसा कुछ भी नहीं होता है।